हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सब लोगों का UPPCS Utkarsh में। मेरा नाम है वैभव शिवहरे और जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल में देख लिया है, आज का जो टॉपिक है वो भारत के भूगोल का नहीं बल्कि विश्व के भूगोल का एक महत्वपूर्ण टॉपिक जो आपके प्रीलिम्स एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। आप UPPCS देखें या RO aro देखें या कोई भी स्टेट सिविल सर्विसेज या यूपीएससी के एग्जाम देखें, इन सभी एग्जाम्स में यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है। क्वेश्चन ये रहता है कि कौन सी लोकल विंड, आपने थंबनेल में देखा टॉपिक है local winds of the world, यानी विश्व की महत्वपूर्ण स्थानीय पवनें। स्थानीय नाम क्यों दिया गया है? क्योंकि ये किसी स्थान विशेष पर ही अपना प्रभाव दिखाती हैं, किसी बड़े क्षेत्र की जलवायु को प्रभावित नहीं करती हैं, जलवायु पर प्रभाव इनका कोई विशेष रूप से देखा नहीं जाता है। स्थान विशेष की जो, जो वेदर होता है, जो मौसम होता है, उसको प्रभावित करती है, इसलिए इसको स्थानीय पवनें भी कहा जाता है। वैसे पवनों वाला टॉपिक शुरू करने से पहले let me tell you one more thing which is very important, कि पहले हम ये समझ लें कि हमें ये पता होना चाहिए कि विंड्स की अगर हम बात कर रहे हैं, पवनों की अगर हम बात कर रहे हैं, तो उसको अगर हम कैटेगराइज कर दें तो हम ये देखते हैं कि बेसिकली तीन प्रकार की पवनें देखने को मिलती है हमको। कौन कौन सी तीन प्रकार की? एक तो सबसे पहला जो प्रकार है पवन का, पवन का जो पहला प्रकार है वो है आपकी, जिसको हम कहते हैं कि ग्लोबल विंड्स कह सकते हैं, ग्लोबल विंड्स, वैश्विक पवनें। और वैश्विक पवनें आपको पता है तीन प्रकार की होती हैं, ठीक। कौन कौन सी तीन प्रकार की? एक तो है आपकी ट्रेड विंड्स, ट्रेड विंड्स यानी व्यापारिक पवनें, ठीक है। दूसरा है आपकी वेस्टर्लीज, वेस्टर्लीज यानी पछुआ पवनें, वेस्ट टू ईस्ट उनकी डायरेक्शन होती है, इनकी ईस्ट से वेस्ट डायरेक्शन होती है, ठीक है। और तीसरी जो विंड है वो होती है पोलर विंड्स, पोलर विंड्स यानी ध्रुवीय पवनें कहते हैं इनको, इनकी भी डायरेक्शन ईस्ट से वेस्ट होती है। तो ये तो हो गई ग्लोबल विंड्स, ठीक है, या इनको हम प्लेनेटरी विंड्स के नाम से भी जानते हैं। इसके अलावा फर्दर आपको देखने को मिलती है सीजनल विंड, दूसरी है सीजनल विंड्स, है ना। और सीजनल विंड में जैसे आपने सुना होगा लैंड ब्रीज के बारे में सुना होगा, ठीक है, आपने सी ब्रीज के बारे में सुना होगा, यानी स्थल समीर के बारे में सुना होगा, समुद्र समीर के बारे में सुना होगा। फिर आपने एनाबैटिक एंड कैटाबैटिक, एनाबेटिक और कैटाबैटिक के बारे में भी सुना होगा, यानी घाटी समीर जिसको हम कहते हैं, घाटी समीर और पर्वत समीर के नाम से भी जानते हैं, एनाबेटिक कैटाबैटिक, ठीक है ना। तो <clears throat> एनाबेटिक एंड कैटाबैटिक, ठीक है, land breeze and sea breeze, anabatic katabatic, ये हो गई आपकी सीजनल विंड्स। और इसके अलावा और अगर आप देखोगे तो अब जो विंड्स हैं उनको हम तीसरी कैटेगरी के विंड्स हैं, इनको हम कहते हैं Local Winds. तीसरी कैटेगरी के जो विंड्स हैं उनको हम कहते हैं Local Winds. अभी जो Local Winds होती हैं इनका प्रभाव किसी क्षेत्र विशेष, स्थान विशेष पर ही देखने को मिलता है, इसलिए हम उसको लोकल विंड के नाम से जानते हैं। Local winds. Why local winds are winds are known as a local? Because इसका जो प्रभाव है वो किसी स्थान विशेष पर होता है। अब लोकल विंड भी अलग-अलग टाइप से होती है जहां से ओरिजिनेट होती है। तो आप देखोगे जो स्थानीय पवनें हैं, जो स्थानीय पवनें हैं इनकी बात अगर हम करें तो कहां-कहां से ओरिजिनेट होती हैं स्थानीय पवनें, तो एक जैसे स्थानीय पवनें जहां से ओरिजिनेट होती हुई आपको दिखाई देती हैं, जिनको हम कहते हैं स्थानीय पवनें जहां से हमें ओरिजिनेट होती हुई दिखाई दे रही हैं, जैसे ट्रॉपिकल रीजन, जो ट्रॉपिकल हॉट डेजर्ट होते हैं, ऑब्वियसली ट्रॉपिकल रीजन के डेजर्ट हॉट ही होंगे, गर्म मरुस्थल होंगे, यानी उष्णकटिबंधीय जो गर्म मरुस्थल है, है ना, वहां से ओरिजिनेट होती है। कुछ लीवर्ड रीजन से, लीवर्ड रीजन जैसे मान लीजिए किसी पर्वत का, पर्वत का पवनमुखी, किसी पर्वत का पवन विमुखी ढाल, किसी पर्वत का, किसी पर्वत का पवन विमुखी ढाल। आपने देखा होगा कि जैसे कोई माउंटेन है तो उस माउंटेन में ये ऐसा रीजन होता है। जैसे आप देखते हो कोई भी पर्वत जब आप देखते हो तो किसी भी माउंटेन में ऐसा आपको देखने को मिलता है। जैसे मान लीजिए फॉर एग्जांपल ये कोई ऐसा पर्वत है, ठीक है, कोई ये ऐसा पर्वत है और इस पर्वत का के दो ढाल होते हैं। ऑब्वियसली आप कोई भी माउंटेन देखोगे तो उस माउंटेन के आपको दो ढाल देखने को मिलेंगे, है ना। एक ढाल जहां से विंड ऊपर की ओर चढ़ती है, एक ढाल जहां से ये, ये जो ढाल है, ये जो मैंने ढाल बनाया, इस ढाल जहां से पवन कहां हो रही है, पवन ऊपर की ओर चढ़ रही है, और पवन ऊपर की ओर चढ़ते हुए, ऊपर की ओर चढ़ते हुए फिर यहां से पवन दूसरे ढाल की तरफ यानी नीचे आना शुरू होती है, है ना। तो जहां से पवन ऊपर की ओर चढ़ती है, ये वाला जो रीजन है जहां से विंड ऊपर ट्रैवल कर रही है, जहां से विंड ऊपर ट्रैवल कर रही है, ये वाला जो क्षेत्र होता है ना, इसको बोलते हैं windward region, windward, windward side, हिंदी में इसको बोलते हैं पवन मुखी ढाल, हिंदी में इसको बोलते हैं पवन मुखी ढाल। अब इस पवन मुखी ढाल से पवन ऊपर चढ़ी, यहां पर नीचे टेम्परेचर ज्यादा होता है, विंड गर्म होती है, गर्म होकर ऊपर की ओर चढ़ना शुरू करती है। और यहां से पवन जब गर्म होकर ऊपर की ओर चढ़ना शुरू करती है तो ऊपर एट सम पॉइंट टेम्परेचर उसको मिलता है कम, और जब टेम्परेचर लो टेम्परेचर मिलता है, लो टेम्परेचर मिलने की वजह से हो जाता है संघनन, कंडेंसेशन होता है। कंडेंसेशन की प्रक्रिया के परिणाम स्वरूप यहां पर बनते हैं आपके ये बादल, ठीक है। और बादलों के बनने के परिणाम स्वरूप पवन के इस वाले क्षेत्र में यहां पर हो जाती है रेनफॉल, ठीक। लेकिन जब यही विंड ट्रैवल करके फर्दर, ये विंड ट्रैवल करके इस डायरेक्शन में जब आती है, ये विंड ट्रैवल करके इस डायरेक्शन में जब आती है, तो जब विंड ट्रैवल करके इस डायरेक्शन में आती है तो यहां पर जितना भी इसके पास मॉइस्चर था वो मॉइस्चर इसने यहां पर ड्रेन कर दिया। अब यहां पर जब आ रही है तो ये इस विंड के पास बहुत अधिक मॉइस्चर नहीं बचा है, और विंड कहां आ रही है, अब नीचे की ओर ट्रैवल कर रही है। नीचे क्यों ट्रैवल कर रही है? क्योंकि यहां पर क्या है, पवन ठंडी हो चुकी है। ठंडी होने के बाद पवन कहां आ रही है, नीचे की ओर उतर रही है। यहां पर पवन कैसी होगी, ड्राई होगी, यानी उसमें, यानी, यानी उसमें मॉइस्चर का कंटेंट, मॉइस्चर कंटेंट उसमें बहुत कम होगा या नहीं होगा। ड्राई विंड्स होगी, मॉइस्चर का कंटेंट उसमें बहुत कम होगा या मॉइस्चर उसमें नहीं होगा। तो अब इस वाले रीजन में यहां के कंपैरिजन में इस विंड का टेम्परेचर चूंकि जब नीचे उतरेगी तो धीरे धीरे टेम्परेचर क्या होगा, जैसे ही विंड यहां नीचे की ओर आएगी तो विंड का टेम्परेचर यहां पर आकर बढ़ जाएगा, मॉइस्चर होगा नहीं। इस वाले साइड में रेनफॉल बहुत कम होगी, और इस वाले साइड से जो उतर कर आने वाली जो पवन है, ये वाला जो साइड होता है माउंटेन का, इसको बोलते हैं लीवर्ड साइड। ये माउंटेन का कौन सा साइड है, ये माउंटेन का लीवर्ड साइड है। अब लीवर्ड साइड में रेनफॉल बहुत कम होता है, तो इस साइड में जो विंड्स होती हैं, यहां पर जो local winds होती हैं, ये लोकल विंड यूजुअली ड्राई होती हैं, और ड्राइनेस के साथ साथ ये विंड, एक तो ड्राई तो होती होती है, ड्राइनेस के साथ साथ ये wind usually warm in nature होती है, ड्राई भी होती है, वार्म नेचर की होती है, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपको बताऊं, जैसे आपने सिराको विंड का नाम सुना होगा, जैसे आपने सॉरी चिनूक विंड का नाम सुना होगा, Chinook, Chinook, Chinook is a local wind of North American continent. Chinook जो है नॉर्थ अमेरिकन कॉन्टिनेंट की एक लोकल विंड है, ठीक है। तो चिनूक क्या काम करती है, एंड रॉकीज माउंटेन के सहारे ऊपर चढ़ती है, और उसके वेस्ट साइड पर जब ये ईस्टर्न साइड से उतर कर नीचे की ओर आती है तो इस साउथ ईस्ट रीजन में यहां पर जो स्नो है उस स्नो को ये मेल्ट करती है। इसलिए चिनूक को एक और नाम से जाना जाता है, इसलिए इसको चिनूक को कहते हैं स्नो ईटर, स्नो ईटर बोलते हैं इसको, चिनूक को। चिनूक को स्नो ईटर क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि चिनूक जब लीवर्ड साइड में, रॉकी माउंटेन के लीवर्ड साइड में जब ट्रैवल करके नीचे आ रही है, यहां पर इसमें मॉइस्चर भी नहीं है, कंपेरेटिवली विंड का टेम्परेचर बढ़ गया है, टेम्परेचर बढ़ गया है तो यहां पर जो स्नो है उस स्नो को ये मेल्ट कर देती है और एक ग्रासलैंड क्रिएट कर देती है, पशुओं के लिए अच्छी चारागाह भूमि और एग्रीकल्चर के लिए भी अनुकूल स्थिति पैदा हो जाती है। तो एक तो ये बात हो गई। दूसरा, और कैसे लोकल विंड जनरेट होती है? दूसरा लोकल विंड जो जनरेट होती है वो होती है ट्रॉपिकल। मैंने आपको बताया कि ट्रॉपिकल रीजन में जो पाए जाने वाले जो गर्म मरुस्थल हैं, हॉट डेजर्ट हैं, ठीक है, उन हॉट डेजर्ट से भी विंड जो है ओरिजिनेट होती है। और यूजुअली जो हॉट रीजन से यहां से जो विंड ओरिजिनेट होगी कैसी होगी, नेचर में वार्म एंड डस्की होती है, ठीक है, डस्ट बहुत ज्यादा लेके आती है, टेम्परेचर इनका क्या होता है, बहुत ज्यादा होता है, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल इंडिया में ही देखने को मिलती है, तो इंडिया में है जैसे लू देखने को मिलती है, फिर लू के अलावा जैसे आपको एक विंड और मिलेगी, सिराकू एक विंड है, लू हो गई, सिराकू हो गई, ये दोनों ऐसे ही आपको एक और मिलेगी, सिराकू को ही बोलते हैं खमसिन, खमसिन, ये सब सहारा डेजर्ट से चढ़ने वाली ऊपर पवने हैं जो यूरोप के उस रीजन में जाकर मेडिटेरेनियन सी को क्रॉस करके ऊपर पहुंचती हैं, ठीक है ना। तो ये मैंने आपको एक बेसिक फंडा बताया कि किस तरीके से, किस तरीके से विंड ओरिजिनेट होती हैं। अब एक जो मैंने यहां पर लिखा हुआ है एनाबेटिक एंड कैटाबेटिक, अगर इस प्रोसेस को भी हम समझ लें, एनाबेटिक और कैटाबेटिक, जैसे ये जो प्रोसेस है ये एनाबेटिक प्रोसेस का डायग्राम है, यहां पर आप देखोगे एनाबेटिक विंड्स। अब एनाबेटिक विंड्स में क्या होता है, <coughs> एनाबेटिक विंड्स में क्या होता है, दिन के समय में during the day the slopes and air, slope and the air above then, above then heated, दिन के समय में ऐसा होता है, ठीक है। During the day the slopes and the air above them are heated, ठीक है। तो चूंकि सनलाइट बहुत ज्यादा होती है, अब सनलाइट क्या करती है, जो माउंटेन का स्लोप है उसको हीट अप कर देती है, हीट अप करती है तो विंड यहां से ट्रैवल करके ऊपर की ओर जाती है, यानी घाटी से ट्रैवल करके ऊपर की ओर पर्वत की ओर जा रही है, ठीक है। तो इस फ्लो को, एयर, एयर के इस फ्लो को हम कैसा फ्लो बोलते हैं, एनाबेटिक विंड्स बोलते हैं। एयर के इस फ्लो को वार्म होती है, लेस डेंस, डेफिनेटली अगर कोई विंड वार्म होगी तो उसकी डेंसिटी कमी होगी, लेस डेंस एयर होगी। Rises up the valley side, यानी घाटी की तरफ ऐसे ऊपर की ओर, ये देखो घाटी की तरफ ऊपर चढ़ती हुई दिखाई दे रही है। ध्यान रखिएगा एनाबेटिक विंड्स की बात कर रही है, फॉर्मिंग द एनाबेटिक विंड्स, यानी एनाबेटिक विंड्स डे टाइम पे, डे टाइम पे जब सनलाइट होती है तो टेम्परेचर इंक्रीज होता है, तापमान बढ़ता है, तापमान बढ़ने की वजह से ये प्रोसेस पूरा होता है। Now coming to this point, katabatic. अब कैटाबैटिक क्या है? मून बना हुआ है, अंडरस्टूड है, नाइट का टाइम है, टेम्परेचर क्या होगा? लो होगा। अब टेम्परेचर लो होगा तो क्या होगी, ये जो वार्म विंड है वो कहां की ओर आना शुरू करेगी? अब वो नीचे की ओर आएगी। तो लिखा हुआ है at night slopes and the air above them are cooled. Slopes and the air above them are cooled, ठंडे हैं। ढाल, पर्वतीय ढाल क्या हो चुका है? ठंडा। यहां पर पर्वतीय ढाल क्या था? गर्म था, और उसके ऊपर आने वाली जो हवा थी वो भी क्या थी? गर्म थी। At night slopes and the air above them, यानी जो ढाल है, ये जो ढाल दिख रहे हैं उसके ऊपर जो एयर है ये ठंडी हो चुकी है। अब निश्चित रूप से कोल्ड एयर है तो डेंसिटी उसकी डेफिनेटली ज्यादा होगी। एयर सब्सिडाइज करेगी, नीचे की ओर जाएगी। यहां पर क्या कर रही थी? एयर राइज कर रही थी। यहां पर एयर क्या कर रही थी? राइज कर रही थी। चूंकि यहां पर एयर भारी है तो क्या होगी? सब्सिडाइज करेगी, यानी नीचे की ओर आएगी। Subsidize down the valley slopes forming the katabatic winds. ये क्या है? कैटाबैटिक विंड्स। अब ये जो कैटाबैटिक विंड्स हैं, ये जो कैटाबैटिक विंड्स हैं, यही कैटाबैटिक विंड्स हमें कई बार एनाबैटिक और कैटाबैटिक विंड्स लोकल विंड्स का फॉर्मेशन करती हैं और वो लोकल विंड्स उस क्षेत्र के तापमान को प्रभावित करती हैं। ध्यान रखिएगा, इसी को हम कहते हैं घाटी समीर और इसको हम कहते हैं पर्वत समीर। याद रखना है, घाटी समीर और पर्वत समीर इसको हिंदी में कहते हैं, इंग्लिश में एनाबैटिक और कैटाबैटिक विंड्स के नाम से इसको जाना जाता है। ठीक, अब हम बात करें कि विश्व में कौन-कौन सी प्रमुख स्थानीय विंड है जहां से एग्जाम में क्वेश्चन आपके पूछा जा सकता है। इसके पहले की जो बात मैंने एक्सप्लेन करी, यूपीएससी का आप पेपर उठा के देखो तो यूपीएससी में डायरेक्टली ये नहीं पूछा जाएगा कि कौन से विंड कौन से कॉन्टिनेंट में है, राइट। आपसे एग्जाम में क्या पूछा जा सकता है कि आप यूपीएससी का पेपर उठा के देखें, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखें तो मैच द फॉलोइंग के साथ साथ मैच द फॉलोइंग में उन्होंने लोकल विंड्स तो पूछा ही पूछा है, बट पेपर के लेवल को और थोड़ा सा डिटेल में बनाने के लिए उन्होंने क्या किया है कि स्टेटमेंट वाइज दिए हुए हैं, अलग-अलग स्टेटमेंट दिया और उस स्टेटमेंट के माध्यम से पूछा है कि कौन सी विंड कैसे ओरिजिनेट होती है और कौन सी पर्टिकुलर विंड का क्या काम है। जैसे मान लीजिए चिनूक विंड यहां पर आपको दिखाई दे रही है। चिनूक विंड, चिनूक विंड को स्नो ईटर कहा जाता है। क्यों कहते हैं स्नो ईटर, ये यूपीएससी ने पूछा है। आप समझ रहे हैं क्यों? क्योंकि चिनूक विंड की डायरेक्शन देख लीजिए, यहां से चिनूक विंड आ रही है, रॉकी पर माउंटेन्स, ये पूरे रॉकी माउंटेन्स, यहां पर रॉकी माउंटेन्स के ऊपर से गुजरकर यहां से नीचे उतर रही है और नीचे उतरने के बाद रॉकी माउंटेन्स का जो दक्षिण पूर्वी ढाल है, रॉकी माउंटेन्स का जो दक्षिण पूर्वी ढाल, ढाल है, उस दक्षिण पूर्वी ढाल पर पाई जाने वाली जो स्नो है, बर्फ है, उसको ये मेल्ट डाउन करती है, इसलिए इसको स्नो ईटर कहते हैं। क्यों, क्यों वार्म क्यों है ये विंड? मैंने अभी उसके पीछे रीजन बताया, बिकॉज ये विंड कैसी है, मैंने आपको बताया ये विंड है लीवर्ड साइड वाली विंड है। एक तो हुआ विंड वर्ड और दूसरा लीवर्ड। लीवर्ड साइड वाली विंड है, ड्राइनेस है, मॉइस्चर उसमें नहीं है, कंपैरेटिवली वार्म है, इसलिए इस क्षेत्र की स्नो को मेल्ट डाउन कर देती है। क्लियर? ऐसे ही करके चिनूक हो गया। ऐसे ही यहां पर आपको एक विंड यहां पर देखने को मिलेगी, फॉन। ठीक है, फॉन का भी लगभग लगभग यही होता है। एल्प्स जो माउंटेन है, इन एल्प्स माउंटेन्स की जो स्नो है वहां पर बहुत ठंडा माहौल रहता है, ठीक है। वहां पर ही जो फॉन विंड है, फॉन विंड जब वहां ट्रैवल करती है, उस फॉन विंड के ट्रैवल करने से स्विट्जरलैंड में थोड़ा सा माहौल जो है बढ़िया हो जाता है। ऐसे ही आप देखते हो हरमट्टन विंड है, <coughs> तो हरमट्टन विंड इक्वेटोरियल रीजन में जो रहने वाले जो लोग हैं उनको एक सुकून प्रदान करती है, राहत देती है। क्योंकि हरमट्टन कैसी है, हरमट्टन विंड वार्म है, इसमें ड्राइनेस है, और इस समय इक्वेटोरियल रीजन में जो रहने वाले लोग हैं उनके लिए ये एक औषधि का काम करती है, इसलिए हरमट्टन विंड को डॉक्टर विंड के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। तो अलग अलग कॉन्टिनेंट के अलग अलग विंड है, मैं आपको मैप के माध्यम से हम समझने का प्रयास करेंगे। आइए सबसे पहले हम समझते हैं नॉर्थ अमेरिका की महत्वपूर्ण स्थानीय पवनें। ये कौन सा कॉन्टिनेंट है? ये है आपका नॉर्थ अमेरिका, ठीक है, North America, right. North America की स्थानीय पवनें जरा देख लेते हैं। जैसे मैंने कहा आपसे कि नॉर्थ अमेरिका की स्थानीय पवनों का अगर आप गौर करें तो सबसे पहले जैसे हम देखें तो ये विंड मैंने बना रखी है, ठीक है, एक विंड यहां पर है, इस विंड को हम बोलते हैं ब्लिजार्ड, इसको कहते हैं, यह है ब्लिजार्ड। ब्लिजार्ड पूरे इस रीजन में, इस पूरे इस रीजन को स्नो कवर्ड कर देती है, चूंकि ये बहुत ठंडी पवन है, इस पूरे रीजन के टेम्परेचर को भी बढ़ा देती है, तो बर्फीले तूफान इनफैक्ट लेकर आती है। ये कौन सी है? तो ये है नॉर्थर विंड है, ये याद रखिएगा नॉर्थर विंड है, इस वाले रीजन में फ्लो हो रही है। ये कौन सी विंड है? तो इसको हम बोलते हैं, ये है आपकी चिनूक, ये चिनूक, इसी चिनूक विंड को स्नो ईटर के नाम से भी जाना जाता है, राइट। यहां पर ये जो विंड है इसको बोलते हैं सेंटा आना, सेंटा आना। ये जो सेंटा आना विंड है ना, ये सेंटा आना विंड इस रीजन में, ये ग्रेट ग्रेट बेसिन वाला क्षेत्र है, इस ग्रेट बेसिन वाले क्षेत्र में प्रवाहित हो रही है सेंटा आना। यहां पर यूएसए में एक मरुस्थल है मोजावे या मोहावे मरुस्थल, उस मोजावे या मोहावे मरुस्थल के ऊपर से ये प्रवाहित हो रही है सेंटा आना विंड। याद रखिएगा लोकल विंड सेंटा आना याद रखना है। इधर पर आप देखेंगे तो नॉर्ट या नॉर्टी नाम की एक विंड है, नॉर्ट या नॉर्टी, N O R T E English में बोलते हैं इसको। ये नॉर्टी विंड है, ये आप देख रहे हैं, ये वाला रीजन मैक्सिको वाला रीजन, ये है गल्फ ऑफ मैक्सिको, यहां पर ये प्रवाहित हो रही है। तो टोटल आप देखोगे नॉर्थ अमेरिका में एक है नॉर्थर विंड, दूसरा है ब्लिजर्ड, तीसरा है चिनूक, चौथा सेंटा आना और पांचवा नॉर्टी। ये पांच विंड है जो नॉर्थ अमेरिका की आपको याद रखनी है। देखिए ये चिनूक है, ये ब्लिजार्ड है, ब्लिजार्ड इस पूरे रीजन में यहां पर प्रवाहित हो रही है, ये नॉर्दर विंड है, ये नॉर्टी विंड है, ठीक है। ब्लिजार्ड की लोकेशन एक बार रिकरेक्ट कर लीजिएगा, यहां पर ये ब्लिजार्ड अब देखोगे तो इस वाले रीजन में यहां से ब्लिजार्ड इस तरीके से प्रवाहित होती हुई आ रही है, ठीक है। ब्लिजार्ड, ब्लिजार्ड विंड क्या है? ये पोलर रीजन से यानी ध्रुवीय क्षेत्रों से अति ठंडी पवन है। ये जो पोलर रीजन आपको दिख रहा है, पोलर रीजन, इस ध्रुवीय क्षेत्र से प्रवाहित होते आ, होते हुए आ रही है ब्लिजार्ड विंड। सो ब्लिजार्ड हो गया, नॉर्दर हो गया, चिनूक हो गया, सेंटा आना हो गया, नॉर्टी हो गया, ये सारी स्थानीय पवनें हैं नॉर्थ अमेरिका कॉन्टिनेंट की। और हर पवन की अपनी अपनी एक विशेषता है, हर पवन की अपनी अपनी एक विशेषता है जो उस क्षेत्र के तापमान को, उस क्षेत्र के तापमान को निश्चित रूप से प्रभावित करती है। जैसे आप देखोगे तो इधर देखिए, जैसे आप देखेंगे तो इधर गौर कीजिएगा, जैसे नॉर्दर्न विंड है, ठीक है, ठीक, Texas, Gulf of Mexico, west of Caribbean में प्रवाहित हो रही है, वही नॉर्टी विंड, ठीक है, कोल्ड है, स्ट्रॉन्ग नॉर्दर्ली विंड्स हैं, विंटर के सीजन में प्रवाहित होती हैं, ठीक है, याद रखिएगा इन दोनों के बारे में। नॉर्टी की हम बात करें तो ये नॉर्टी विंड्स है, Mexican region, Mexican, Mexican extension of the northern wind है, मिड यूएसए, नॉर्थ अमेरिका में प्रभावित और strong cold north easterly wind से विंटर सीजन में प्रवाहित होती हैं। तो नॉर्थ, इन दोनों के बारे में आपको याद रखना है। चिनूक के बारे में मैंने ऑलरेडी आपको समझा दिया कि चिनूक का क्या रोल है, ठीक है। आइए आगे आते हैं। नेक्स्ट बात करें साउथ अमेरिका कॉन्टिनेंट की, तो इस साउथ अमेरिका कॉन्टिनेंट में भी दो स्थानीय पवनें हैं। ये है South America, South America continent में एक विंड है यहां पर, इसका नाम है, ये है पैम्पेरो, ठीक है, और ये है जोंडा, पैम्पेरो एंड जोंडा, याद रखिएगा। जोंडा विंड आप देखेंगे इस रीजन में, ये जो जोंडा विंड है ये अटलांटिक ओशन, अटलांटिक ओशन से आगे की ओर बढ़ती है। अभी जो जोंडा विंड है इसको हम क्या बोलते हैं, अटलांटिक ओशन से स्थल की तरफ आगे बढ़ती है। ये जो जोंडा विंड है, इस जोंडा विंड को हम बोलते हैं समुद्र समीर, सी ब्रीज, ठीक है। और इस रीजन में जो फिशरीज है, उस रीजन में फिशरीज यानी जो मछली पालन होता है इस यहां पर चिली और अर्जेंटीना वाले क्षेत्र में, इसके लिए ये जोंडा विंड बड़ी अनुकूल होती है। दूसरा आप देख रहे हो यहां पर पेम्पेरो विंड है। ये पेम्पेरो, पेम्पेरो शब्द कहां से ओरिजिनेट हुआ है? तो पेम्पेरो शब्द ओरिजिनेट हुआ है, ध्यान रखिएगा, पेम्पेरो शब्द ओरिजिनेट हुआ है यहां पर पाए जाने वाले जो ग्रासलैंड है पंपास। अब पंपास कैसे ग्रास, ग्रासलैंड है? टेम्परेट ग्रासलैंड है। तो पेम्पेरो एक वार्म विंड है जो पंपास, चूंकि पंपास टेम्परेट ग्रासलैंड है, तो पंपास ग्रासलैंड में, ग्रासलैंड में जो स्नो कवर्ड क्षेत्र है वहां की स्नो को भी ये मेल्ट डाउन करता है। Are you getting my point? ये जोंडा हो गई एंडीज माउंटेन के थ्रू इधर से आ रही है। अब देखो जोंडा विंड, यहां से ये एंडीज, ये पूरा क्या फैला हुआ है, यहां पर ये एंडीज माउंटेन फैले हुए हैं। अब इस एंडीज माउंटेन को क्रॉस करके लीवर्ड रीजन में आके प्रवाहित होती है। जोंडा कैसी है? वार्म विंड है, ध्यान रखिएगा। इसी तरीके से पेम्पेरो, पेम्पेरो भी इस क्षेत्र की जो वार्म विंड है ये इसमें ड्राइनेस है, इस क्षेत्र की जो स्नो है उस स्नो को ये मेल्ट डाउन करती है पेम्पेरो।
पंपास यहां पर ग्रासलैंड है, चूंकि पंपास ग्रासलैंड में अल्फाफा नाम की एक न्यूट्रिशियस ग्रास पाई जाती है, तो जो अल्फाफा न्यूट्रिशियस ग्रास है वो एनिमल ग्रेजिंग के लिए बड़ी अनुकूल है। मतलब वहां पर आप देखोगे अर्जेंटीना में, चिले में, चिले में यहाँ पर पशुपालन खूब होता है, इसलिए चूंकि यहाँ पर अल्फाफा न्यूट्रिशियस ग्रास है, पशु उसको चरते हैं, पशुचारण होता है, एनिमल ग्रेजिंग होती है, मिल्क प्रोडक्शन भी होता है और मीट इंडस्ट्री इसलिए यहाँ पर बहुत ज़्यादा डेवलप है। और याद रखिएगा पेम्पेरो जो लोकल विंड है वो यहाँ की एग्रीकल्चर और फार्मिंग के साथ साथ एनिमल हस्बेंड्री के लिए एक पॉजिटिव इंपैक्ट क्रिएट करता है, याद रखिएगा। ठीक है, नेक्स्ट इसके बाद अब आते हैं अगली जो विंड है। <coughs> अब आ जाते हैं अगले कॉन्टिनेंट पे, अफ्रीका। अफ्रीका के पहले यूरोप जरा देख लेते हैं। ठीक है, अफ्रीका के पहले हम यूरोप देख लेते हैं। अब देखो आप, यूरोप में भी अलग अलग विंड्स हैं। ठीक है, मैंने अलग ड्रॉ कर रखा है। जैसे आप देखोगे तो यूरोप में यहां पर एक विंड है जिसको हम कहते हैं हेल्म, H E L M, helm. ठीक है, इधर पर आप देखेंगे बड़ी फेमस विंड है यूरोप की जिसको कहते हैं बोरा। ठीक है, ये है आपकी लेवेंटे। ठीक है, देख लीजिए आप यहां पर। अब ये बोरा है और ये है फॉन, F O H E N या F O E H N भी कहीं कहीं लिखा रहता है। ठीक है, और इधर आपको विंड दिखाई दे रही है, इसका नाम है मिस्ट्रल, मिस्ट्रल। सो मिस्ट्रल हो गई इस फ्रांस वाले रीजन में, यहां से आ रही है ये फॉन है, ये इधर बोरा है, है ना, और इधर है लेवेंटे। ठीक, अब ये जितनी भी विंड है ध्यान रखिएगा, आपको दिखाता हूं यहां पर। जैसे आप देखें तो इसमें तो नहीं है, इस रीजन इसमें देखते हैं, जैसे मिस्ट्रल विंड है, मिस्ट्रल। ठीक है, अब लेवेंटे मैंने उसको बताया आपको, ये स्पेन वाले रीजन में, वेस्टर्न मेडिटेरेनियन सी में जो मिस्ट्रल विंड है, Rhone valley of the south of the Venice region है, स्ट्रॉन्ग कोल्ड विंड है। ठीक है, स्ट्रॉन्ग कोल्ड विंड है जो रोन वैली में प्रवाहित होती है, most frequent in the winter season में आने वाली विंड है मिस्ट्रल विंड। ठीक, अच्छा, मिस्ट्रल के साथ साथ आप देखें इसी यूरोपियन रीजन में ये जो फॉन विंड है, फॉन फॉन विंड और यहां से आने वाली जो बोरा विंड है, ये फॉन विंड मेडिटेरेनियन सी को क्रॉस करके आती है। कहा जाता है कि अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में जो ट्रैवल होने वाली जो लोकल विंड है जिसका नाम है सिरूक, ठीक, वही सिरूक विंड जब यहां पर ट्रैवल करते हुए आती है तो इस अरब उधर अपना जो सहारा मरुस्थल है, सहारा मरुस्थल की रेड सैंड उसमें होती है, मेडिटेरेनियन सी से उसको मॉइस्चर मिलता है और यहां पर आकर ब्लड रेन कराती है, खूनी वर्षा या रक्त वर्षा यहां पर कराती है, जिसको रेड हम रेड रेनफॉल के नाम से भी उसको जानते हैं। अब ये जो मिस्ट्रल विंड है और यहां पर जो फॉन विंड है, मिस्ट्रल फॉन बोरा विंड, ये इस रीजन के टेम्परेचर को मिनिमाइज, इस रीजन के टेम्परेचर को पॉजिटिव इफेक्ट देती है। कैसे? क्योंकि यहां से आने वाली विंड, यहां पर आपको पता है ये आल्प्स पर्वत है, ये स्विट्जरलैंड है, ये इटली है, फ्रांस है, ऊपर जर्मनी है, यहां पर ये आल्प्स पर्वतों का विस्तार है। और आल्प्स पर्वतीय क्षेत्र में जब ये विंड फ्लो होती है, जब ये ट्रैवल करती है, तो इस क्षेत्र का जो वेदर है उस वेदर को और ज़्यादा प्लेजेंट बना देती है। इसलिए स्विट्जरलैंड बड़ा फेमस है, हनीमून डेस्टिनेशन कहलाता है, क्योंकि यहाँ का जो वेदर है, जो क्लाइमेटिक कंडीशन है, वो बहुत बेहतर हो जाती है because of these local winds. Is it clear? तो यूरोप की कौन कौन सी Local Winds है? एक लेवेंटे याद रखना है आपको, दूसरी मिस्ट्रल याद रखिएगा, तीसरी फॉन याद रखिएगा, चौथी आपको बोरा याद रखनी है और पांचवी आपको ये इस नॉर्वे वाले रीजन में जो हेल्म है इसको याद रखना है, राइट। आइए अफ्रीका की Local Winds की बात कर लेते हैं। तो अफ्रीकन रीजन की जो इंपॉर्टेंट लोकल विंड है वो एक तो ये है आपकी हरमट्टन, ठीक है, हरमट्टन, ये है आपकी सिराको, यहीं पर है आपकी खमसिन, खमसिन। और ये जो ट्यूनीशिया वाला रीजन आप देख रहे हैं, इस ट्यूनीशिया वाले रीजन में आपको एक विंड मिलती है गिबली, याद रखिएगा ये, ये ट्यूनीशिया है, यहीं पर एक विंड और है, इसका नाम है यहां पर ये, इस विंड का नाम है गिबली। अब ये जो गिबली विंड है, गिबली जो विंड है बेसिकली सिराको का ही नाम है, ठीक। तो कौन कौन सी विंड है? अब ये सारी के सारे विंड्स जो है ये सहारा मरुस्थलीय क्षेत्र से, क्या कौन सी विंड है ये? ट्रॉपिकल डेजर्ट की विंड है ये, ठीक। सहारा मरुस्थलीय क्षेत्र से प्रवाहित होती हैं, ब्लो होती हैं, नॉर्थ डायरेक्शन में आगे बढ़ती हैं, नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में आगे बढ़ती हैं और यहां से ये आगे बढ़ते हुए इस मेडिटेरेनियन सी से मॉइस्चर ग्रैब करती हैं और ऊपर जाके ये जो यूरोपियन कंट्रीज हैं, यूरोपियन कंट्रीज हैं, इन यूरोपियन कंट्रीज में ये रेड रेनफॉल कराती है। कौन कौन सी है? सिराको, ठीक है, याद रखिएगा, गिबली, पर्टिकुलरली, पर्टिकुलरली सिराको को ट्यूनीशिया में गिबली के नाम से जानते हैं, पर्टिकुलरली सिराको को ही इजिप्ट में खमसिन के नाम से जानते हैं। ये जो विंड है हरमट्टन विंड, इसको हम डॉक्टर विंड के नाम से भी जानते हैं, बिकॉज ये कैसी है, ये हॉट एंड वार्म विंड, ये भी डेफिनेटली हॉट एंड वार्म ही होगी क्योंकि सहारा मरुस्थल के ऊपर छुट रही है तो हॉट एंड वार्म ही होने वाली है। ये जो विंड है ना, यहां इसको बोलते हैं हबूब, ये सूडान है, यहां पर सूडान, तो सूडान में हबूब है, नॉन डायरेक्शनल विंड होती है, नॉन डायरेक्शनल विंड, इनकी कोई दिशा नहीं होती, ऐसे सर्कुलरली, सर्कुलर मोशन में ये ऐसे घूमती रहती है, नॉन डायरेक्शनल विंड होती है हबूब, पर्टिकुलरली सूडान में ये फ्लो हो रही है, ठीक है। यहां पर <coughs> नीचे साउथ अफ्रीका रीजन में एक विंड और है जिसका नाम है बर्ग, बर्ग विंड, ये साउथ अफ्रीका और नीचे ये जो आप देख रहे हो यहां पर नामीबिया वाला क्षेत्र, यहां पर ये विंड प्रवाहित हो रही है जिसका नाम है बर्ग। ये याद रखना है आपको, ये है विंड कहां की, अफ्रीकन कॉन्टिनेंट की। अफ्रीकन कॉन्टिनेंट के बाद लास्ट आ जाते हैं हम अपना, अच्छा जैसे इधर आप देखेंगे तो ये गिबली, गिबली, ठीक है, अब इसको ट्यूनिशिया में गिबली कहते हैं, याद रखिएगा ट्यूनिशिया में इसको गिबली कहते हैं। A hot dust bearing desert wind in the North Africa similar to foehn, जैसे फॉन विंड है उसी की तरह से ये भी विंड है, ठीक है। इसके बाद ग्यारगले विंड है, the name applied to the strong wind which blows from the north east in the central region of the southern Mediterranean Sea, ठीक है। The weather associated with a girgly wind, little rain and a small drop in the average temperature. बहुत ज्यादा फेमस नहीं है, लेकिन हाँ अब जो बात करें हबूब, ठीक है, haboob south margin of the Sahara यानी सूडान रीजन में हॉट है, डैम्प विंड है, कंटेनिंग सैंड, इसमें भी सैंड है, अर्ली समर में ये प्रवाहित होती है। Harmattan, harmattan wind dry dusty wind है, ठीक है, <clears throat> सहारा रीजन में प्रवाहित हो रही है, सहारा और साहिल रीजन में, सहारा और साहिल रीजन में प्रवाहित होते हुए गिनी की खाड़ी से बाहर निकल जाती है, ठीक, जो गल्फ ऑफ गिनी है वहां से बाहर निकल जाती है। डॉक्टर विंड कहते हैं क्यों? क्योंकि उस क्षेत्र के तापमान को ये जो वहां पर ह्यूमिडिटी है, ह्यूमिडिटी वाले क्षेत्र को राहत प्रदान करती है, क्योंकि हरमेट्टन कैसी है, ड्राई विंड है, इसमें ह्यूमिडिटी नहीं है, ड्राइनेस है, और वहां की ड्राइनेस की विंड जो है वहां के मॉइस्चर को कम करती है। अब आप देखेंगे तो एशियन रीजन में जो आपको विंड प्रवाहित हो रही है, एक तो ये जापान की एक विंड है, इसको नाम याद रखिएगा योमा, इस विंड का नाम है योमा विंड, जापान में फ्लो हो रही है, ठीक है। इधर पर आप देखेंगे तो ये लू है, ठीक है, इस विंड को हम कहते हैं अरेबियन रीजन में जो प्रवाहित हो रही है इसको हम कहते हैं सिमूम, ये है आपकी सिमूम, वो हबूब थी, ये सिमूम है, ठीक है। और इधर ऑस्ट्रेलिया में, इधर ऑस्ट्रेलिया बना नहीं लेकिन लिख देता हूं, ऑस्ट्रेलिया में एक विंड है जिसका नाम है ब्रिक फील्डर, ब्रिक फील्डर, ये कहां पर है? ये ऑस्ट्रेलिया में है, ऑस्ट्रेलिया में ब्रिक फील्डर है। एशियन रीजन में दो और विंड है, एशियन विंड में एक तो काराबुरान और बुरान, काराबुरान और बुरान, ये है बुरान, ये है बुरान और ये है आपकी काराबुरान। बुरान और काराबुरान ये इस क्षेत्र में एशियन और सेंट्रल एशिया रीजन में प्रवाहित होने वाली महत्वपूर्ण पवन है। ये लू है, आपको पता है भारत में, उत्तर भारत में प्रवाहित होती है। सिमूम है, इस अरेबियन क्षेत्र में प्रवाहित हो रही है सिमूम, और यहां पर है योमा, जापान दिख रहा है आपको, ये जापान है, ठीक है, इस रीजन में प्रवाहित हो रही है सिमूम विंड। तो सिमूम, ब्रिकफील्डर, इधर हो गया आपका योमा, सिमूम, योमा, सिमूम, लू, Karaburan, Buran and Brickfielder, they all are the local winds of the Asian continent, right. तो इसके अलावा एक महत्वपूर्ण बात ये कि आप देखेंगे तो Karaboran in the interior of the Central Asian land mass blows across the central China sinking the provinces, ठीक है। खमसिन विंड के बारे में बता दिया, नॉर्थ अफ्रीका और अरेबियन रीजन में, लेस्ते भी बता दिया है, राइट। उसके अलावा काराबुरान के बारे में भी चर्चा हो ही गई, काराबुरान और बुरान के बारे में चर्चा हो गई। अब यहां पर एक साथ अगर हम सारे विंड्स को देख लें तो इसमें आपने सारी विंड्स ऑलरेडी बनी हुई हैं। ब्रिक फील्डर है, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया की ब्रिक फील्डर है, बुरान है, काराबुरान है, यहां पर लू है, यहां पर सिमूम है, खमसिन, सिराको, गिबली, हरमट्टन, ठीक है। हाँ, इटेशियन विंड एक रह गई थी यहां पर यूरोपियन रीजन में, यहां पर ये जो विंड है ये है, इसको बोलते हैं इटेशियन, ये है इटेशियन विंड, इस रीजन में फ्लो हो रही है, राइट। इंपॉर्टेंट बात यह है कि दिवाली ट्रिपल धमाका ऑफर की वैलिडिटी एक्सटेंड कर दी गई है, ठीक है। छठ पूजा को ध्यान में रखते हुए, विद्यार्थियों की डिमांड को ध्यान में रखते हुए इस ऑफर को एक्सटेंड कर दिया गया। और अब ये ऑफर जो है आप देखेंगे एक्सटेंड हो गया है और कौन-कौन से कोर्सेज पर एप्लीकेबल है ये देख लीजिए। जैसे आप देखोगे अर्जुन 3.0 बैच है, ठीक है, ज-, जिसमें डेली 5 से 6, अ, घंटे की क्लास होती है, लाइव फ्रॉम स्टूडियो बैच है, ठीक, ये इसकी फीस है, इसमें आप 6 नवंबर तक डिस्काउंट ले सकते हैं। उसके बाद UPPCS prelims RO ARO foundation batch, इसमें भी लगभग 5 से 6 घंटे की क्लास होती है, लगभग इसकी 2500 रुपये फीस है। उसके अलावा R O R O test series भी चल रही है जो 20 अक्टूबर से <clears throat> शुरू हो चुकी है। R O R O M C Q batch जो ऑलरेडी 22 अक्टूबर से शुरू हो चुका है, इसमें ज्योग्राफी पढ़ा रहा हूँ, ये भी ऑफर में अवेलेबल है, इसमें भी एनरोल चाहें तो आप कर सकते हैं। जिस एग्जाम के लिए आप NCERT foundation batch available at 1000 rupees only. तो these are the batches which are available at the bare minimum cost, so avail these offers. These offers are valid only till 6 नवंबर। वही दिवाली ट्रिपल धमाका ऑफर जो 6 नवंबर तक एक्सटेंड कर दिया गया है। आई होप विश्व की जो स्थानीय पवनें हैं ये आपको क्लैरिटी हुई होगी, ठीक है। मैंने पढ़ा दिया है, एक बार अपनी किताब से इसको जरूर इस टॉपिक को दोबारा पढ़िए। इससे एसोसिएटेड जो भी जहां जहां भी आपको P Y Qs, M C Qs मिल जाए उसकी प्रैक्टिस करिए और इस टॉपिक को अपनी गिरफ्त में बनाइए। Thank you so much everyone, take care.